पैरासीटामोल एक ड्रग है, एक सॉल्ट है।
हाँ ठीक है।
अब इतनी अलग-अलग कंपनीज़ अलग-अलग प्राइसेस पे क्यों बेच रही है?
हम्म।
मतलब कि जिसको अगर मैं छोले भटूरे खा रहा हूँ तो छोले भटूरे को मैं इस बात पे बोल सकता हूँ कि हाँ यार ये वो बढ़िया तेल इस्तेमाल कर रहा है या बढ़िया छोला इस्तेमाल कर रहा है या बढ़िया इंग्रेडिएंट इस्तेमाल कर रहा है तो और हाइजीनिक है, फला एसी वाली जगह में तो समझ में आता है कि 200-300 रुपये की छोले भटूरे की प्लेट भी हो सकती है और मैं अगर सड़क पे खड़े होकर के खा रहा हूँ तो पचास रुपये की भी हो सकती है। लेकिन अब आज की तारीख में ऑब्वियसली you know कि भाई पैरासीटामोल जो हम जब भी किसी ड्रग की बात करते हैं तो जो उसका एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है वो आइडेंटिकल होना चाहिए तभी कि भाई थर्टी मिलीग्राम की अगर ड्रग है तो उसकी इतनी प्योरिटी और उसमें इतना पैरासीटामोल आना चाहिए। पहली बार कब आपको ये स्ट्राइक किया था कि यार ये तो अपना इतना कट रहा है मतलब दुनिया के अंदर, मतलब कि हाँ <laughs> कब स्ट्राइक किया था? और आपके तो पेरेंट्स दोनों के दोनों डॉक्टर हैं।
हाँ बट वही अगर आप सिर्फ एक पैरासिटामोल मान लो तो अलग अलग ब्रांड्स के थोड़े प्राइसेस अलग अलग होते हैं, बट इतना वेरिएशन मुझे लगता नहीं है कि होता है
हम्म हम्म हम्म। ले, लेकिन बाकी ड्रग्स जो हैं जैसे जैसे फिनेस्टेराइड है, बाल उगाने वाली सबसे ड्रग है, वो एक दो रुपये से लेकर के पाँच सौ रुपये पर गोली तक डिफरेंस आ जाएगा इसके अंदर में, मतलब हाँ।
एक दूसरे से। हाँ बट वो वो that again वो दवाई में भी it's a sort of a drug of luxury, right?
जैसे कि और इसके अंदर में एक और पंगा मैंने देखा है, बोलो आपको ये बताना, आपको बताना ये कि हाँ हाँ।
तो अगर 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 कंपनी को नहीं, कंपनी जब चलती है तो उसको अपना फायदा भी देखना होता है, प्रॉफिट वगैरह, तो वो इन ड्रग्स पे वेरिएशन ज्यादा कर सकते हैं, राइट? तो अगर कोई अमीर बंदा है उसको लगेगा कि ठीक है अमीर वाल, वो थोड़ा साइकोलॉजिकल गेम खेल गए अपने प्रॉफिट के लिए। अगर जि, जिसके जो अमीर बंदा है वो अपना ज्यादा पैसे का बाल उगाने वाली दवाई खरीद ले क्योंकि that's not essential या फिर कुछ, बट जो दवाइयाँ थोड़ी ज्यादा पैरासिटामोल या जो ऐसी दव, जो दवाइयाँ उन पे कैप होती हैं, तो हर कंपनी वो एक बेसिक प्राइस पे या उससे एक थोड़ा ऊपर नीचे क्यों
हम्म। जे जे हाँ हाँ। हम्म। लेकिन फिर उसके अंदर में लूप होल्स तो निकाले ही जाते हैं ना, क्योंकि फिर वो क्या करेंगे पैरासीटामोल के संग सेकेंडरी एनाल्जेसिक उसमें डाल देंगे कुछ भी। अब जैसे ही उन्होंने पेन किलर उसके अंदर में थोड़ा सा पाँच M G pain killer add किया, अब वो उस पर्टिकुलर लूप होल से मुक्त हो गए, अब वो उसको कॉम्बिफ्लेम के नाम पे या किसी और नाम पे जो है वो प्राइस बढ़ा करके बेच सकते हैं।
डाल देंगे। एग्जैक्टली। हाँ हाँ।
प्रॉब्लम है इंडियन लोगों में कि हाँ, कि क्या है कि इंडिया में अगर आप देखें तो पॉइंट क्या है कि चाहे चाहे आप वो देख लो कि स्कूल में अगर कोई इन्विजिलेशन के लिए आ रहा है, चाहे आपका वाइवा लेने के लिए कोई आ रहा है, चाहे आप घर बना रहे हैं जूनियर इंजीनियर उसके लिए आ रहा है, चाहे आप आपका जो वाइब मतलब जो ट्वेल्थ क्लास का जो एक्सपेरिमेंट एग्ज़ाम होता है उसके अंदर में जो एक्सटर्नल आ रहा है, इन सभी जगहों पर एक ही चीज़ कॉमन है, वो ये कि जो बंदा आता है उसकी खातिरदारी की जाए, उसको ज़रा वो दिया जाए कि क्या नाम है, खाना पीना इसका बढ़िया कराया जाए, उसकी पूरा आवा भगत की जाए और उसके बाद इस बात को मेक श्योर करके पैसे दे करके, जैसे जूनियर इंजीनियर है, घर बन रहा है तो जाएंगे ही जाएंगे जूनियर इंजीनियर को पैसे। और बिल्कुल उसी तरीके से होता क्या था कि इसके अंदर में अब क्या होता है कि एफडीए वाले अपना इंस्पेक्टर जो है इंडिया में भेजते हैं। अब प्रॉब्लम वाली बात ये है कि इंडिया में भेज रहे हैं <laughs> और इंडिया में आते हैं वो जैसे ही उतरते हैं लग्जरी कार आती है। और प्रॉब्लम ये भी है कि दो दो महीने पहले से वो खबर दे देते हैं कि दो महीने दो महीने के बाद जो है वो आपके पास आने वाले हैं। तो दो महीने के अंदर में मतलब कि जो लोग बोलते हैं कि भैया इंडिया वाले पूरी बिल्डिंग खड़ी कर दें वीकेंड पे, अगर उन्हें तुम मौका दे दो, मतलब कि अगर नकली पेपर बनवाने हैं, फॉर्ज फ्रॉडुलेंट पेपर बनवाने हैं, सब कुछ करना है, मेरे को काम करना है। तो बिल्कुल ना फिल्मी सीन चल रहा है। फिल्मी सीन क्या होता है कि हॉलवे में ऐसे पूरा का पूरा हॉलवे है और ये व्यक्ति इधर की साइड खड़ा है और बिल्कुल हॉलवे के बिल्कुल पल्ली साइड एक व्यक्ति जो है बहुत सारे उसके पास एक थैला है बहुत बड़ा सा और ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट थैला है और दोनों की नज़रें मिलती है और वो व्यक्ति क्या करता है, इधर उधर देखता है और भागने लगता है, मतलब तेज़ चलने लगता है, तेज तेज़ चलने लगता है, ये इसके पीछे जाता है, वो भागने लगता है, भागते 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 वो व्यक्ति झीने के पास वो थैला जो है फेंक के भाग जाता है।
बहुत।
अब ये बंदा जब ये खोलता है ना तो वहाँ पर क्या पता चलता है कि वो उसके अंदर में पेपर मिलते हैं ऐसे, मतलब क्योंकि कंपनी में जब भी कोई चीज़ नॉर्मली चल रही होती है तो तो वो नॉर्मली नॉर्मली ही भाई ऑब्जर्वेशन है, बाद में जा कर के उन चीज़ों को दबाया जाएगा ना, भाई ये पता चला है। तो उसके अंदर में क्या हुआ कि कंपनी बना रही थी इंसुलिन, और इंसुलिन के अंदर में जो था मेटल मिल रहा था, मेटल मिल रहा था, मेटल इंसुलिन के इंजेक्शन है उसमें मेटल मिल रहा है। अब पता करा तो क्या पता चला कि ये लोग सेम इक्विपमेंट इस्तेमाल कर रहे थे। एक हार्ट के लिए एक ड्रग बनानी होती है, हार्ट के लिए इंजेक्शन मारना होता है <laughs> तो सेम इक्विपमेंट पे ये लोग पहले वाली ड्रग बना रहे थे और फिर उसी इक्विपमेंट पे इंसुलिन वाली वो बना रहे थे। तो इसकी वजह से ऑब्वियसली कंटेमिनेशन आएगा ही आएगा। लेकिन एक बार तुमने इतना बड़ा बैच रिलीज़ कर दिया तो क्या होता है कि रिट्रैक्ट करने में बड़ी ही बड़ा ही ज़्यादा नुकसान वाली सिचुएशन आ जाती है ना। तो अब ये लोग क्या करें कि अब रिट्रैक्ट तो कर नहीं सकते, तो क्या किया जाए, तो ये जितने भी पेपर पेपर वर्क है इसको सप्रेस कर दिया जाए जितना भी जल्दी हो। और तो और जिन जिन केसेस में रैनबैक्सी की बात कर रहा हूँ बोलो मैं, किसी छोटी मोटी कंपनी नहीं, वो ब्रांडेड ड्रग को उठाते थे, उसका चूरा बनाया, उसको अपनी मशीन में डाला, उसका डेटा निकाला, अपना नाम लगाया कि हमने रिवर्स इंजीनियरिंग करके बनाया, और ड्रग एग्जिस्ट ही नहीं करती।
हम्म, समझ गई।
What do you mean exist ही नहीं करता?
वो उन लोगों ने बस एफडीए से अप्रूवल ले लिया, अप, उन ब्रांडेड ड्रग खरीदी मार्केट से, चूरा बनाया, अपनी मशीन में डाला, मास पैक निकाल के दे दिया, प्योरिटी दिखा दी और एफडीए से अप्रूवल ले लिया कि हाँ तुम्हारे पास ड्रग है, तुमने रिवर्स इंजीनियरिंग से बना ली है और अब तुम्हें हम अलाउ कर रहे हैं कि अपना यहाँ पे फेंक दो।
अच्छा।
ड्रग्स ही नहीं एग्जिस्ट कर रही हैं।
ओ बेटे।
और ये ये क्लेम्स नहीं है, ये एक्सेप्टेड वाली चीज़ें बता डिस्कस हो रही हैं यहाँ पर, जो कंपनी ने एक्सेप्ट करी हैं और उसके लिए हर्जाने भरे हैं, ये वो चीज़ें हैं। और तो और रैनबैक्सी वालों ने ये तक बोल दिया कि भाई हम लोग मान लो कि तुमको H I V drug H I V की हम तुम्हें ड्रग दे रहे हैं कोई पर्टिकुलर है, और अगर एफ डी और जो भी कंपनी वाले होते हैं वहाँ पर होता है कि जैसे अमेरिका में कहेंगे तो अमेरिका, यूरोप, लंदन, तो ये लोग स्ट्रिंजेंट पॉलिसी है इनकी, ऐसा नहीं कि तुमने इनको ड्रग दी और ये लोग खरीद लेंगे। वो उसमें से बैच बैच में से चेक करेंगे, अपने उन मास पैक तो है, तुरंत उसमें से सैंपल निकाल करके पंद्रह बीस सैंपल निकाल करके भेज देंगे। और अगर तुम्हारा पास हुआ तो तुम्हें अलाउ करेंगे, नहीं तो जैसे नहीं तो रूल कहता है कि भैया इसको डिस्कार्ड कर देना चाहिए, लेकिन रैनबैक्सी वाले नहीं करते हैं। और ये लिख कर के ये सीना ठोक के बोलते हैं कि अगर वहाँ नहीं चल रही है, और उन्होंने दो पैरेलल चीज़ें दो पैरेलल वर्ल्ड, दो पैरेलल काम चल रहे हैं उनकी कंपनी में, जहाँ पर वो एक तरफ बनाते हैं फर्स्ट वर्ल्ड के लिए ड्रग्स, जिन पे वो पूरा ध्यान लगाते हैं और उस पर ज़्यादा प्राइस भी रख सकते हैं और उसमें क्वालिटी कंट्रोल एश्योरेंस रखते हैं। अगर वो फेल हो जाता है वहाँ पर तो उसे उठा करके इंडिया में बेचा जा बेचा जाने का प्रावधान है और अफ्रीका में बेचा जाने का प्रावधान है, और जो कि कागजों में बड़ा अच्छे से ये लोग बोल रहे हैं। और आज भी ये काम चल रहा है, ऐसा नहीं है ये वाला काम आज भी नहीं रुका है, ये वाला काम अभी भी उसी लेवल पे चल रहा है।